Hello and welcome back everyone, मेरा नाम है आशीष। तो पिछले वीडियो में हमने देखा था ये एरे और सारे जितना भी डेटा था उन सारे डेटा को अपने कंसोल पे ला लिए थे हम, ठीक है। तो बेसिकली आज हम इस एप्लीकेशन में इसका H T M L part design करेंगे, मतलब स्ट्रक्चर डिज़ाइन करेंगे, सी एस एस के थ्रू नहीं करेंगे क्योंकि ऑलमोस्ट वीडियो काफ़ी लंबी होने वाली है। आप देख सकते हैं पिछले वीडियो में हमने गेट आइटम्स मेथड लिखा था और यहाँ टू do application में कुछ डमी डेटा डाला था, आईडी बेस्ड डेटा डाला था जो कि हमने रेंडर कराया था कंसोल में, ठीक है। तो अब आते हैं अपने एच टी एम एल पे और यहाँ एच टी एम एल पे सबसे पहले अननेसेसरी कोड रिमूव करते हैं। रिमूव करने के बाद मैं आपको बता दे रहा हूँ यहाँ पर सिर्फ एच टी एम एल कोड लिखूँगा तो हो सकता है डिज़ाइन लास्ट में अच्छी नहीं रहेगी, ऑलमोस्ट दस पंद्रह मिनट का वीडियो बनेगा, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले कार्ड क्लास लेते हैं। जब भी डॉट कार्ड लिखेंगे तो समझ लेना एक ड्यू की क्लास बनने वाली है, ठीक है। अगर कोई स्पेसिफिक टैग लेंगे तो टैग के साथ हम लिखेंगे क्लास, ठीक है। तो जैसे मैंने लिखा dot card dot border hyphen zero, इसका मतलब है कि ड्यू क्लास बनी, ठीक है। अब इसके अंदर हम एक यू एल टैग ले रहे हैं। U L tag basically unorder list tag होता है, एज you know, अगर एच टी एम एल आपने पढ़ा होगा तो। इसके अंदर हम एक देखो लिस्ट ग्रुप क्लास लिए, ठीक है। अब एल आई डॉट कर रहे हैं तो इसका मतलब एल आई लिस्ट का लिस्ट टैग का क्लास डिजाइन डिफाइन होगा, ठीक है। तो L I dot list hyphen group hyphen items पहला क्लास हो गया। दूसरा क्लास है एम हाइफन जीरो, मतलब margin zero dot P position position hyphen relative, ठीक है। तो बेसिकली देखो ये एक शॉर्ट ट्रिक है विजुअल स्टूडियो कोड का, कुछ लोग यूज़ करते हैं कुछ नहीं यूज़ करते हैं, हम यूज़ करते हैं क्योंकि मुझे थोड़ा सा फील होता है कि इससे थोड़ा जल्दी हो जाता है, ठीक है। एंगल ब्रैकेट वगैरह नहीं लगाना पड़ता, ठीक है। तो हमारी एक एल आई टैग कंप्लीट हो गया है। अब इसके अंदर एक और यू एल टैग लेंगे और इसका क्लास हम रखेंगे टॉप लिंक्स। बेसिकली इसके कुछ ऐसे ऐसे क्लास हैं जो कि सी एस एस में डिज़ाइन करेंगे नेक्स्ट पार्ट में, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर हमने एक एल आई टैग फिर से लिया जिसका टेक्स्ट म्यूटेड होगा और एक सेकेंड इस फोर को हटा देते हैं। अब इसके अंदर हम रेंडर कराएंगे अपना डेटा। रेंडर कौन सा डेटा? पेंडिंग टास्क, ठीक है। तो एज you know पिछले वीडियो में हमने यहाँ पेंडिंग टास्क दिखाया था, डेटा फिल्टर करके लाया था। तो इस पेंडिंग टास्क को हम इंटरपोलेट कराएंगे अपने यहाँ पर करली ब्रैकेट के अंदर यहाँ पे टर्नरी ऑपरेटर के साथ इसका लेंथ भी चेक करते चलेंगे, ठीक है, कि इसमें कितना डेटा है। बेसिकली ये भी एक शॉर्ट ट्रिक है, अगर आप डेटा के साथ उसका लेंथ प्रिंट कराना चाहते हो तो एच टी एम एल में यहाँ पे बाइंड कर सकते हो, ठीक है। कुछ लोग बताते हैं कुछ लोग नहीं बताते हैं, तो फिलहाल मैं बता रहा हूँ। आइटम लेफ्ट्स लिख दिया। अब आइटम लेफ्ट्स मतलब समझें, अगर पेंडिंग टास्क टू होगा तो लिखेगा टू आइटम लेफ्ट, ठीक है। पेंडिंग टास्क में अगर दो डेटा आएंगे तो, तो बेसिकली ये ऐसे वर्क करेगा। Okay, now move the next point. फिर अगेन एक एल आई टैग लेता हूँ मैं और इस एल आई टैग के अंदर अगेन एक डिव लेता हूँ, ठीक है, जिसकी क्लास रखूँगा nav dot nav hyphen tabs dot border hyphen zero dot P X padding X की वैल्यू फाइव रखते हैं और मार्जिन एक्स की वैल्यू हम रखते हैं फोर, इंटर कर देते हैं, ठीक है। अब देखो यहाँ पे एक मैंने ड्यू बनाया है। अब इस ड्यू के अंदर भी हमें और एलिमेंट्स यूज़ करने हैं, लेकिन इससे पहले और एट्रीब्यूट हम यहाँ यूज़ करेंगे लाइक आईडी। आईडी में हम यूज़ करने वाले हैं नेव टैब्स, ठीक है। तो टैब्स पे एस हटा देते हैं, नेव टैब, और साथ साथ ही साथ यहाँ पे हम रोल डिफाइन करने वाले हैं। रोल में हम देने वाले हैं टैब लिस्ट, ठीक है। अगेन यहाँ पे हम एक और बटन क्रिएट करेंगे। अब ध्यान से समझना, ये सबसे इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। यहाँ पर हम काफ़ी चीज़ें यूज़ करने वाले हैं जो कि आप एच टी एम एल के बेसिक में पढ़े होगे लेकिन आप कभी यूज़ नहीं किए होगे, ठीक है। तो सबसे पहले एक बटन टैग ले रहा हूँ जिसका नेव लिंक क्लास क्लास है और टेक्स्ट बॉडी रहेगा, और साथ ही साथ यहाँ पे जो बॉर्डर होगा वो ज़ीरो होगा और इस ये हमारा एक्टिव रहेगा। एंटर कर देंगे हम। अब इसके अंदर और भी एट्रीब्यूट्स यूज़ करेंगे लाइक आईडी। पहले तो आईडी हम यूज़ करने वाले हैं, तो चलो आईडी में हम यहाँ पे देंगे नेव ऑल टैब, ठीक है। बेसिकली अगर आप डेमो वीडियो नहीं देखा तो आपने फर्स्ट वीडियो देख लीजिए, वहाँ पे डेमो मिल जाएगा किस लिए मैं ऑल टैब लिख रहा हूँ। अब देखो यहाँ पे data hyphen B S hyphen toggle, data को टोगल करने के लिए यहाँ पे यूज किया जाता है इसको, जिसको टारगेटिंग किया जाता है, ठीक है। आगे टारगेट भी यूज़ करूँगा, तो इस पर मैं देता हूँ, इसकी प्रॉपर्टी में दूंगा टैब, ठीक है। और साथ साथ और इसका एट्रीब्यूट होता है, इसके सप्लीमेंट एट्रीब्यूट भी यूज़ किया जाता है जिसका नाम है data hyphen B S hyphen target, ठीक है। टोगल किया जाता है और टारगेट किया जाता है, तब ये एक्टिव होता है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं देने वाला हूँ all tabs, nav has has एक आईडी को रिप्रेजेंट करता है, नेव ऑल टैब, ठीक है। जो ऊपर मैंने आईडी दिया है उसी का रेफरेंस आईडी यहाँ पे से मिल जाएगा। और उसके बाद हम यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं area hyphen एरिया हाइफन सिलेक्टेड ट्रू, ठीक है। बेसिकली बाय डिफ़ॉल्ट ये सिलेक्टेड ट्रू रहेगा। और यहाँ पे मैं देता हूँ ऑल, क्योंकि ये ऑल के लिए यूज़ किया जाएगा। अब सेम इसी तरीके से एक और हम क्लास, ए, सॉरी, एक और बटन बनाएंगे, वो होगा हमारा पेंडिंग के लिए। तो इसको मैं कॉपी करता हूँ और पेस्ट कर लेता हूँ। कुछ चीज़ें चेंजेस रहेंगी, आप देख लेना। तो मैं यहाँ पर जो कुछ चीज़ें जैसे चेंज है, पहली क्लास पूरी सब सेम रहेगा। और यहाँ पे जो एक सेकेंड, ये जो हमारा ऑल है, ऑल की जगह पे यहाँ पे मैं कर देता हूँ एक्टिव, ठीक है। और साथ ही साथ यहाँ पर जो डेटा बी एस टारगेट है, इसको भी हमें चेंज करना पड़ेगा। ऑल की जगह हैश नेव हाइफन एक्टिव का हो जाएगा ये। और जो एरिया सिलेक्टेड है ये फॉल्स हो जाएगा, क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट हमें ऑल पे सिलेक्ट कराना है, यूज़र को ऑल पे रिडायरेक्ट कराना है तो ऑल दिखना चाहिए, तो इसको मैं रखूँगा फॉल्स, ठीक है। सेम एज बिल्कुल इसी तरीके से यहाँ पे मैं दे देता हूँ एक्टिव, और फिर से इसको मैं कॉपी करूँगा और सेम पेस्ट कर दूँगा पेंडिंग के लिए, मतलब इनकम्प्लीट्स कह सकते हो, ठीक है। आप अपने अकॉर्डिंगली चेंज कर लेना जो आपको बेटर लगे, ठीक है। ये मैं अपने पर्सपेक्टिव से कर रहा हूँ, आप अपने पर्सपेक्टिव से कर लेना। तो यहाँ पे मैं कंप्लीटेड देता हूँ, तो यहाँ पे जो कंप्लीटेड डेटा रहेगा वो दिखेगा। अब यहाँ पे भी डेटा बी एस टारगेट पे भी नेव एक्टिव जो है ये हो जाएगा नेव कंप्लीटेड, ठीक है। ये हो गया नेव कंप्लीटेड। एंड यहाँ पर, अ, जो एक्टिव लिखा है इसको मैं कर देता हूँ completed. Okay, now all set, ये तो हमारा पूरा सेट हो गया। अब इसके बाद, इसके बाद भी हमें यूज़, यूज़ करना है, एक और एल आई बनाना है। इस ये एल आई जहाँ क्लोज हो रहा है इसके बाहर एक और एल आई बनाना है, ठीक है। और वो एल आई इसलिए बनेगा कैंसिल करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर मैं एक काम कर लेता हूँ, अ, स्टाइल देता हूँ, कस्टम डिज़ाइन करता हूँ यहाँ थोड़ा सा। यहाँ पे मैं देता हूँ कर्सर, कर्सर में पॉइंटर रहेगा, ठीक है, क्लियर करने के लिए, कैंसिल करने के लिए, जो भी आप समझो, ठीक है। तो यहाँ पे कर्सर दिया पॉइंटर और यहाँ दे देता हूँ क्लियर कंप्लीटेड, जो कंप्लीट हो गए हैं उनको क्लियर करने के लिए, नहीं तो कितना स्टोर होता रहेगा, ठीक है। अब आपको बराबर हिस्ट्री मेंटेन होके दिखाते रहेंगे, तो dashboard में ये सारी चीज़ें सही नहीं हैं, तो क्लियर भी कर सकता है यूज़र। चाहेगा अपनी आईडी के बिहाफ पे, जो यूज़र आईडी के थ्रू लॉगिन करेगा वो अपनी कंप्लीटेड टास्क को डिलीट भी कर सकता है, क्लियर कर सकता है, ठीक है। उसके बाद हम आ जाते हैं लास्ट सेक्शन पे, और यहाँ पर थोड़ा सा फिर से यहाँ पे थोड़ा सा <laughs> काम है तो इस पर हम एक काम करते हैं, थोड़ा सा स्पेस एलोकेट करते हैं और यहाँ एक डिव लेंगे। डिव का क्लास होगा टैब हाइफन कंटेंट और यहाँ पे हमारा वो कंटेंट रहेगा, लेकिन उसकी एट्रीब्यूट्स आईडी में मैं देता हूँ नेव टैब, ठीक है, नेव टैब कंटेंट। और यहाँ पे मैं एक और डिव लेता हूँ जिसका क्लास होगा tab hyphen panel dot fade dot show dot active, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा एक ये क्लास बन गया, इसकी भी आईडी मैं दे देता हूँ नेव ऑल टैब, ठीक है। ये नेव ऑल टैब के लिए हो जाएगा। और यहाँ पर रोल दे देता हूँ इसको टैब पैनल, ठीक है। और यहाँ पर एरिया, एक second, area label by area hyphen tab नहीं, एरिया हाइफन लेवल बाई, ठीक है, ओके, लेबल्ड बाई है बेसिकली, लेबल बाई से शॉर्ट में बोलते हैं, ठीक है। और यहाँ पे मैं देता हूँ नेव ऑल टैब, ठीक है, ये नेव ऑल टैब के लिए हो गया। और इसके अंदर मैं एक सेकेंड, हाँ, इसके अंदर मैं ऐप आइटम्स को, ऐप आइटम्स पूरे पूरे कंपोनेंट को यहाँ पर रिप्रेजेंट करूँगा, ठीक है। ऐप आइटम्स के अंदर बेसिकली अभी इसके अंदर हम डायनेमिक डेटा डालेंगे, लेकिन अभी हम पूरा डायनेमिक डेटा आपके अभी नहीं पुट कर रहे हैं क्योंकि अभी हमने टी एस पार्ट में पूरा कोड नहीं लिखा है, ठीक है। तो पहले इसको डिज़ाइन कर लेंगे, फिर आपको डाल के दिखाएंगे इसमें सारा डेटा। तो यहाँ पे अब एक पैराग्राफ टैग लेते हैं, इस पैराग्राफ टैग को थोड़ा सा कस्टमाइज़ करते हैं, ठीक है। पहले क्लास देते हैं, इसके अंदर क्लास जो टेक्स्ट होगा वो हमारा डेंजर होगा, टेक्स्ट डेंजर। बेसिकली ये इसके लिए कर रहे हैं कि इसमें डेटा रहेगा तो दिखाएगा, नहीं रहेगा तो नहीं दिखाएगा, ठीक है। और यहाँ पर टेक्स्ट सेंटर देते हैं क्लास, और साथ ही साथ पी वाई को थ्री दे रखते हैं और मार्जिन की वैल्यू ज़ीरो रखते हैं, ठीक है। एंड यहाँ पर हम देते हैं N G if. N G if में कंडीशन ये है not to do Ternary operator dot length. जब टू डू का लेंथ मतलब कुछ भी नहीं रहेगा तो उस केस में क्या दिखाएगा, नो टास्क फाउंड, क्योंकि ये ऑल के लिए लिखा है मैंने, ठीक है। बिल्कुल सेम इसी तरह डिव लिखूंगा, किसके लिए, कंप्लीट एक्टिव के लिए और कंप्लीटेड के लिए, तीनों के लिए लिखना पड़ेगा चीज़। तो हम एक काम करते हैं, अगेन सेम चीज़ हम, अ, सेम प्रोसीजर फॉलो करेंगे। तो div dot tab pane dot fade ID इसको देते हैं हम नेव एक्टिव, और रोल दे देते हैं इसका टैब पैनल, ठीक है। और टैब पैनल के साथ साथ ये क्या करेगा, एरिया लेबल्ड बाई पे रेड होगा। एरिया लेबल्ड बाई पे क्या हम करेंगे कि इसको हम बताएंगे कौन से टैब के लिए हमें काम करना है। तो यहाँ पे हम करने वाले हैं एक्टिव टैब के लिए, ठीक है। तो एक्टिव टैब के लिए हम नेव एक्टिव टैब यूज़ कर रहे हैं। अब साथ ही साथ यहाँ पर फिर से अगेन हम app hyphen to do items को रिप्रेजेंट करेंगे। एक सेकेंड, ये क्या हो रहा है, ठीक है। इसके अंदर अगेन पैराग्राफ टैग हम यूज़ करेंगे एज यूजुअल, जैसे मैंने टॉप पे किया है, ठीक है, कोई चेंजेस नहीं है। तो यहाँ पर हम क्लास टेक्स्ट डेंजर रखेंगे, टेक्स्ट सेंटर रखेंगे और पैडिंग वाई की वैल्यू हम यहाँ पर, पैडिंग वाई की वैल्यू हमारी होगी तीन और मार्जिन ज़ीरो होगा, ठीक है। और यहाँ पे भी हम कंडीशन लगाएंगे with the help of structural directive. As you know कि स्ट्रक्चरल डायरेक्टिव क्या होता है, और मैं यही अज्यूम करके चल रहा हूँ कि आपको पता होगा स्ट्रक्चरल डायरेक्टिव क्या होता है, N G if, N G for, ठीक है। और यहाँ पर मैं देखने वाला हूँ पेंडिंग टास्क डॉट लेंथ। अगर पेंडिंग टास्क का लेंथ नहीं है तो उस केस में दिखाएगा no pending task found, no sorry no active task found, ठीक है, कोई एक्टिव टास्क फाउंड नहीं। सेम बिल्कुल इसी तरीके से हम नेक्स्ट पॉइंट भी इसी तरीके से हम करेंगे। तो हम एक काम करते हैं, ये डिव पूरा का पूरा कॉपी कर लेते हैं और पेस्ट कर लेते हैं, ठीक है। पेस्ट कर लिए और यहाँ पर सिंपली आपको आईडी पे चेंज करना है।
ठीक है, कंप्लीटेड हो गया। और जो हमारा लेबल्ड बाई है ये भी हमारा कंप्लीटेड के लिए ही लेबल्ड बाई वर्क करेगा, ठीक है। Nav hyphen completed, okay. And now यहाँ पर हम जो पेंडिंग टास्क है यहाँ पर हम कंप्लीटेड टास्क चेक करेंगे, ठीक है। और यहाँ पर जो मैसेज अपीयर हो रहा है नो कंप्लीटेड टास्क फाउंड, ठीक है। सो गाइज ऑल सेट हो चुका है। यहाँ पे एक आध क्लास हो सकता है कोई मिस हो तो उसको मैं बाद में सेट कर लूँगा एज यूजुअल जैसे मैं कर रहा था। वैसे बाकी ऑल सेट है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब इसको मैं सेव कर लेता हूँ। सेव करके आउटपुट एक बार देख लेते हैं आउटपुट कैसा आ रहा है। परफेक्ट, दो आइटम लेफ्ट दिखा रहा है, देखो डायनेमिक आ रहा है, ऑल पे है, एक्टिव पे है, कंप्लीटेड है, ठीक है। अब इसमें बुलेट्स वगैरह आ रहे हैं, क्लियर कंप्लीटेड नहीं है, टू डू आइटम्स वर्क लिखा है। तो इन सारी चीज़ों को मैं वर्क करूँगा नेक्स्ट वीडियो में। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, keep practice, keep coding. और हाँ, कोई भी प्रॉब्लम या कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट करें, हम उसका रिप्लाई आपको तुरंत देंगे, ठीक है। जितनी जल्दी हो सकेगा, पॉसिबल होगा उतनी जल्दी देंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। कोई भी प्रॉब्लम हो तो ज़रूर बताना, चैनल पर नए हो तो SBSCRIBE करके जाना। Bye bye, take care.